हेलो दोस्तों, वेलकम टू या abhimanu IAS पे बहुत बहुत स्वागत है आप सबका। तो दोस्तों, what will be the right strategy for upcoming exam? तो हमारा 2024 का csat का एग्जाम आने वाला है, अब उसका धीरे धीरे धड़कनें बढ़नी शुरू। ये बिल्कुल राइट टाइम है स्टार्ट करने का। जो बच्चे एक दो महीने पहले स्टार्ट कर चुके हैं वो तो आउटस्टैंडिंग करेंगे मुझे, जो हमारे साथ ऑलरेडी स्टार्ट कर रहे हैं ठीक है, but what about those person जिनकी स्ट्रेटजी अभी भी वही घिसी पिटी स्ट्रेटजी है कि भैया स्टार्ट करेंगे हम फरवरी में और ख़त्म कर लेंगे मई तक। तो आपका सिलेबस भी कंप्लीट नहीं होना, ईमानदारी से बात बता रहा हूँ, सिलेबस भी कंप्लीट नहीं होगा इतने दिनों में, तो कहाँ की सभा में हो, अपने एक साल को दाव पे लगा रहे हो। इतने सारे बच्चे हैं जो डेली इंक्वायरीज कर रहे हैं, जो डेली पूछते हैं मुझसे पर्सनली कि सर अगर तैयारी शुरू की हुई है कितना टाइम लगेगा ख़त्म होने में, कब क्या करें। बट अगर आप लोग ये सोचते रहोगे कि आज करें कल करें परसों करें, तो फिर सोच सोच में समय निकल जाएगा और कुछ हाथ नहीं लग रहा एंड में। एंड में वही होगा जो दो, दो हज़ार बाईस वाले बच्चों के साथ तेईस में हुआ और तेईस वालों के साथ फिर चौबीस में हुआ। हिस्ट्री रिपीट इटसेल्फ, यही बात बोली जाएगी। फिर फिर एक अच्छी सी वीडियो निकाल लूँगा वो उन्हीं बच्चों के लिए स्पेशल, ठीक है। तो आएंगे ना सर ये हो गया csat में इतने नंबर बन रहे हैं, लग रहा है होगा कि नहीं होगा। फिर डेफिनेटली आप लोगों के लिए एक वीडियो तो बनती है कि उन नालायकों को बताना तो पड़ेगा कि मैं जब बोल रहा था जब तैयारी क्यों नहीं शुरू की, ठीक है। अच्छा आप नालायक नहीं हो भैया, पढ़ने वाले बच्चों तो ज्वाइन करो, देखो उस, उस पंक्ति में या उस कतार में मत खड़े रहो जो सोच रहे हैं अभी भी कि तैयारी करें तो कैसे करें, क्या करें, कैसे करें, समझ नहीं आ रहा। आप लोग एक ऐसी सिचुएशन में अपने आप को डाल रहे हो जो डेड एंड में जाके खड़ी हो जाएगी। एंड में जाके ना जीएस की तैयारी ठीक से, हाँ सेट की। अगर csat की तैयारी शुरू करनी है तो कैसे करें? <coughs> बेसिकली बच्चों के दिल में जो एक धड़कन बढ़ाता है ना, वो ये बढ़ाता हाउ, भाई शुरू कहाँ से करें, यही नहीं पता चलता कि शुरू करना कैसे है। करना तो दूर की बात है, पहले ये तो पता चले कि करना कैसे है, हाउ। मैं बता देता हूँ, इसी इनिशिएटिव को आगे बढ़ाने के लिए, बच्चों की कंफ्यूजन को दूर करने के लिए abhimanu IAS ने लॉन्च किया है अर्ली, इसकी टाइमिंग्स है मेरी बेटा तीन से लेके साढ़े चार, ठीक है। अभी चार दिन ये बैच चल रहा है, चार से छः दिन भी हो सकता है जल्दी ही, ठीक है। टोटल लेक्चर इसमें आपको मिल रहे हैं एक सौ अस्सी से ज़्यादा, वन एटी प्लस लेक्चर हैं, इससे कम तो सवाल ही नहीं उठता। ये बैच आपका क्या है, ये बैच आपका ऑनलाइन प्लस Offline दोनों बैच है। अगर आप हमारे हेड सेंटर मोहाली में आके पढ़ना चाहते हैं तो आप ऑनलाइन Offline लगा सकते हैं, तो आप इसको ऑनलाइन भी लगा सकते हैं। क्लियर? टोटल मेरे पास नब्बे लेक्चर्स हैं जो लाइव मेरे को मिल रहे हैं, मतलब जो एक कोर्स के अंदर हैं। अब आप कहोगे सर आपने तो एक सौ अस्सी प्लस बोला, ये नब्बे कैसे आ गए? क्लियर? देखो ये एक्चुअली में क्या है, प्रीवियस ईयर के जो सेशंस हैं वो कितने मिल रहे हैं आपको, ये ऑलरेडी रिकॉर्डेड पोर्टल में पड़े हुए हैं, ये भी आप देख सकते हैं। क्लियर? कि पहले के सेशंस कैसे आए हैं, कैसे आपने किया है क्रैक और कैसे बाकी बच्चों ने किया है। क्लियर? उसके बाद एमसीक्यू प्रैक्टिस सेशन कितने हैं, थर्टी प्लस, ये भी ऑलरेडी है। और लाइव मेंटरशिप सेशन कितने मिलेंगे आपको, थर्टी प्लस। ये भाई हमारा नंबर है nine five one triple seven one six five one. आप कॉल भी कर सकते हैं, व्हाट्सएप भी कर सकते हैं, तो आपको कंफर्टेबल लगे वैसा कीजिए। क्लियर? चलिए देखिए दूसरी बात, आपको इसके अलावा और क्या मिलेगा, ये तो आपको मिल ही रहे हैं। देखो सबसे पहले आपको वीकली शेड्यूल का पता चलता है। <coughs> वीकली शेड्यूल, अब भैया ये वीकली शेड्यूल क्या है? वीकली शेड्यूल में ये होता है कि आने वाले लेक्चर्स कौन कौन से आपको वो पता चलेगा। ठीक है? और जो आपका लेक्चर है उसके साथ क्या मिल रहा है आपको, लेक्चर के साथ क्या मिल रहा है आपको, लेक्चर की पीडीएफ, नंबर दो उस चैप्टर की resources, lecture PDF, resources, resources वो पार्ट है तो वेब नोट्स भी बोल देते हो। जब आप माइक्रो कोर्स में जाओगे तो वही वेब नोट्स आपके कहला जाते हैं। मतलब उस वेब नोट्स के अंदर या उस रिसोर्सेज में क्या होगा, कुछ एक आपका नॉर्मल सा पार्ट, कौन सा, या तो आपका वो क्या नाम है अपना कुछ फॉर्मूले हो सकते हैं, कुछ थ्योरी पार्ट उस पे क्वेश्चन उस चैप्टर का। नंबर तीन में प्रैक्टिस शीट, प्रैक्टिस शीट। अब आप कहोगे सर प्रैक्टिस शीट है तो डाउट सेशन भी होना चाहिए। तो बेटा ये जो तीन से साढ़े चार का टाइम है ना, ये एक्चुअली पाँच बजे तक का है। ये जो हर लेक्चर में आपको थर्टी मिनट मिल रहे हैं ना, ये तीस मिनट ही मेरा क्या है, indirectly doubt session, doubt session है मेरे पास। क्लियर? तो ये समझना है आपको, where is the quality. Quality का क्वांटिटी मत जाओ, दो तीन हज़ार रुपये में हर जगह मिल रही है, है ना, दो तीन हज़ार में हर जगह कह रहे हैं ले लो उसकी सेट ले लो, है ना। बट थोड़ा सा हटके सोचिए, क्वालिटी कहाँ है देखिए, इतनी सारी डिफरेंट चीज़ें सिनेरियो आपको मिल रही है यहाँ पे। तो इतना करने के बाद तो यार कोई डाउट ही नहीं उठता, क्योंकि ये जो डाउट सेशन है ना यहीं पे आपके क्लियर होंगे। ठीक है। और इन द एंड अब आपको क्या मिल रहा है, आपका हर संडे को, संडे को एक बजे आपका है वीकली टेस्ट।
इस वीकली टेस्ट में क्या अब आपके पास, इस वीकली टेस्ट में क्या आपके पास, इस वीकली टेस्ट में आपको वीडियो सोल्यूशन मिलेगा जो संडे आपका टेस्ट होगा। मतलब इस, सॉरी मैं गलत बोल गया शायद, इस टेस्ट का आपको वीडियो सोल्यूशन मिलता है, इस टेस्ट का आपको वीडियो सोल्यूशन मिलता है और तो आंसर भी वैसे ही दिए होंगे, आंसर भी हम वैसे ही करेंगे जैसे हम कैसे कर रहे हैं क्लास के अंदर कर रहे हैं, तो डरने कोई बात नहीं, जुड़िए हमारे साथ। क्लियर। नेक्स्ट है मेरे पास मेरा व्हाट्सएप ग्रुप। इस व्हाट्सएप ग्रुप को ज्वाइन करेंगे तो आने वाली कोई भी वीडियो है, कोई भी छोटी मोटी पीडीएफ है या कोई भी इंफॉर्मेशन है, वो सब इस ग्रुप के अंदर अपडेट हो जाती है। क्लियर। तो please like and subscribe the channel. Clear. तो चलिए चलते हैं <coughs> मेरे पास profit and loss top five की तरफ। क्लियर। चलिए बेटा, चलिए जी, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चनों के साथ अब मैं थोड़ा सा ना <coughs> देखिए टॉप फाइव सीरीज हमारी पहले भी चल रही थी, बट टॉप फाइव सीरीज अब भी चल रही है, है ना। बट अब क्या है, अब यहाँ पे क्वेश्चंस का लेवल थोड़ा सा बढ़ा दिया गया है, मे बी सी सेट के लेवल से थोड़ा सा अप भी हो सकता है, बट अगर ये क्वेश्चन करेंगे तो काफी हद तक हम पार हो जाएंगे, कंफर्म है। चलिए, A sold an article with ten percent loss on cost price, यानी मैं मानता हूं अगर सीपी मेरे पास हंड्रेड था तो बेटा सेलिंग प्राइस कितना हो गया, टेन परसेंट तो नाइन्टी हो गया। सिंपल सिंपल बात, ठीक है। He brought the article at twenty percent discount on the labelled price. देखो अब ये जो कॉस्ट प्राइस था, है ना, पहले लेबल प्राइस कुछ रहा होगा। A sold an article with ten percent loss on his cost price, he brought the article at a discount of twenty percent on the label price. इसका मतलब क्या है, जब इसने खरीदा होगा तो कुछ एमआरपी रहा होगा, समझ आ गई बात। ये कॉस्ट प्राइस इसके लिए क्या रहा होगा भाई, इसके दूसरे के लिए सेलिंग प्राइस, यानी आप क्या बोलोगे एट्टी परसेंट ऑफ एमआरपी क्या मेरे पास सौ है, सिंपल सिंपल। ये कॉस्ट प्राइस से मैंने कंपेयर किया तो eighty by hundred of MRP सौ बीस चार बीस पाँच और पच्चीस, तो एमआरपी कितना आ गया मेरे पास एक सौ पच्चीस। Clear. What would we have been percentage loss had he brought it at the labelled price? वो कह रहा है कि भाई कितना क्या होता कि अगर इसको मैंने लेबल प्राइस पे ही खरीदा होता, क्या करूंगा मैं, सब कुछ निकल के बताइए फटाफट। हाँ जी बताइए। इसका मतलब अब शुरू में क्या होता, 125 की चीज यानी साफ साफ कितना दिख रहा है मुझे, क्या पैंतीस का लॉस हो गया कितने पे, एक सौ पच्चीस गुना सौ परसेंट, बिकॉज अब मेरे लिए कॉस्ट प्राइस ये है, डिस्काउंट पे नहीं मिला, अब कितने पे मिला है, एक सौ पच्चीस पे मिला है मुझे, ठीक है। और बेचा कितने पे, नब्बे पे, पच्चीस पाँच पच्चीस चार पाँच सात, तो सात गुना चार कितना हो गया आपके पास, ऑप्शन नंबर डी अट्ठाईस percent is the right answer of this brilliant. Clear. चलिए भाई नेक्स्ट क्वेश्चन पे चल रहा हूँ मैं। चलो, A profit of तेरह percent is made by selling a shirt after offering a discount of twenty percent. If the mark price of the shirt is rupees two two six zero, find its cost price. देखिए मैं आपको दो चीज़ें बताऊंगा इस प्रश्न में, तो ध्यान से समझिएगा। देखो, a profit of तेरह percent is made by selling a shirt after offering a discount of twenty percent. देखिए आपको, आपको ये पता है डिस्काउंट एमआरपी में मिलता है, एमआरपी कितना दिया है टू टू सिक्स जीरो, तो इस पर डिस्काउंट है कितने का भाई, ट्वेंटी परसेंट का, टेन परसेंट की वैल्यू दो सौ छब्बीस यानी माइनस फोर टू करो, साठ बावन जीरो एट बाईस माइनस चार अट्ठारह सौ आठ, यानी अगर एमआरपी है तो सेलिंग प्राइस कितना है मेरे पास अठारह सौ आठ है, सिंपल सी बात है, अठारह सौ आठ सेलिंग प्राइस आ गया। अब उसने क्या बोला, ही मेड अ तेरह परसेंट प्रॉफिट, इसका मतलब सेलिंग प्राइस था, अगर तेरह परसेंट का प्रॉफिट है तो डेफिनेटली वो चीज़ कितने की होगी, सीपी एमआरपी का रेशो क्या होगा, तो सॉरी सीपी रेशो है, एसपी कितना होगा, अगर सौ की चीज़ से तो एसपी कितना होगा बेटा एक सौ तेरह। समझिए इस पॉइंट तो क्या मेरे पास एक सौ तेरह परसेंट की वैल्यू कितनी है मेरे पास अठारह सौ आठ, तो एक परसेंट की वैल्यू कितनी आएगी और एक सौ तेरह, और कितना बचा मेरे पास और सिक्स सेवेंटी एट, कितने टाइम बचा है, क्या सिक्स टाइम्स गया, तेरह छः के अठहत्तर, तो अगर एक परसेंट की वैल्यू मेरे पास सिक्सटीन है तो बेटा कॉस्ट प्राइस कितना था सौ परसेंट, सौ परसेंट की value sixteen hundred, option number C is the right one. Clear. तो अगर मैं कहूँ, मैं अगर कहूँ ना, थोड़ा गाना भी गा लें है ना इस तरीके से, ठीक है आप कर सकते हैं, बट अगर मैं कहूँ इससे भी छोटा तरीका है मेरे पास तो चौंक मत, चौंकी मत, कॉस्ट। देखो अब याद रखिएगा मैंने पहले करवाए हैं क्वेश्चन, क्वेश्चन में अगर एक डिस्काउंट एंड प्रॉफिट परसेंटेज दिए हो, एक डिस्काउंट एक प्रॉफिट परसेंटेज दिया हो, तो कैसे करेंगे? देखो मेरे पास डायरेक्टली ना सीपी रेशो एमआरपी निकलती है, डायरेक्ट मुझे कुछ नहीं करना। अब इसका रिलेशनशिप क्या होता है ये सुनिए जरा। सीपी क्या होगी मेरे पास, hundred minus of discount percentage, और एमआरपी कितना होगा, हंड्रेड प्लस प्रॉफिट परसेंटेज। <coughs> याद रखने का तरीका क्या भाई, माइनस का होगा प्लस का होगा। कॉस्ट प्राइस मैं जितना चाहूँ उतना कम चाहिए मुझे, और एमआरपी जितना ज़्यादा बढ़ा के लिखूंगा उतना मुझे प्रॉफिट। तो डिस्काउंट कितना मेरे पास ट्वेंटी परसेंट है, तो सौ माइनस बीस परसेंट, और प्रॉफिट कितना मेरे पास तेरह परसेंट, तो सौ प्लस, तो ये कितना हो गया एटी रेशो ऑफ तो तेरह। इसका मतलब अगर कॉस्ट प्राइस अस्सी था तो एमआरपी कितना हो गया बेटा एक सौ तेरह। क्लियर। एक तो mark price of the shirt is बाईस सौ साठ, यानी इसकी वैल्यू कितनी है दो सौ छब्बीस गुना दस गुना बीस गुना, तो बेटा इसको भी बीस गुना कर दो, answer is तीन hundred, option number C. This is the right question, sorry this is the right method, not question, the right method to do type of question. So you must know each and every point, each and every concept, each and every language of the question. Clear? चलिए let us move on to the next question. Please like, share and subscribe the channel student. और भाई देखो टीम ना, कंटेंट की टीम पूरा मेहनत करती है, नए नए क्वेश्चन खोज के लेके आ रहे हैं आपके लिए। मेहनत लगती है इस तरह क्वेश्चन को डिस्कस करने में, बनाने में, कई क्वेश्चन बने हुए हैं इनमें से, ठीक है, कई अच्छे अच्छे एग्जाम्स में आए हुए हैं। After getting two successive discount Apoorva got a jeans at 714 whose mark price is rupees 1000. <laughs> If the second discount is 15%, find the first discount. Very important, बहुत प्यारा क्वेश्चन, ट्राई करेंगे, करिए। देखो आप लोग इसे ट्राई करिए। देखिए मैं कहता हूँ एमआरपी है, एमआरपी मेरे पास थाउजेंड, ठीक है, एमआरपी अगर मेरे पास थाउजेंड है तो मेरे पास सेलिंग प्राइस कितना है? आप कहोगे सर सेलिंग प्राइस है सेवन, यानी सीधा सीधा मैं क्या कहूँगा टू एट्टी सिक्स का डिस्काउंट मिला वन थाउजेंड पे, तो हंड्रेड परसेंट। तो क्या मैं कहूँ मुझे ऑल ओवर जो डिस्काउंट मिल रहा है वो twenty eight point six percentage का मिला मेरे बच्चों, क्या अट्ठाईस दशमलव छः परसेंट का मुझे डिस्काउंट मिला, ये इतना ही मिला होगा, ठीक है। अब दूसरी बात सुनिए, मेरे पास सक्सेसिव डिस्काउंट के लिए एक फॉर्मूला होता है, minus A minus B plus A B by hundred. इसे याद रखिएगा, नहीं याद तो प्लीज़ करिए इसे, ठीक है। अब मुझे एक बात बताओ, क्वेश्चन क्या कह रहा है मेरे को? क्वेश्चन कह रहा है कि दूसरा डिस्काउंट कितना है, पंद्रह परसेंट, यानी मैं क्या कहूँगा माइनस ए माइनस पंद्रह प्लस पंद्रह ए बटा सौ, और ये कितना आना चाहिए मेरे पास, अट्ठाईस दशमलव छः। अगर आप सक्सेसिव लगाना चाह रहे हो ना इसमें, कि अगर मैं बात करूं इसमें लगातार वाला लगाऊं मैं, इसमें अगर मैं ये चाहूं कि मैं लगातार वाला लगा दूं तो इसमें बड़ी दिक्कत है, उसमें उसमें कैलकुलेशन मिस्टेक मेरे होने के बड़े चांसेस। क्लियर? तो देखिए उसको, देखिए अब अगर मैं बेसिकली देखूं, मुझे ये जो डाटा दिख रहा है ना, ये थोड़ा थोड़ा अट्ठाईस तीस के आसपास का है। तो डेफिनेटली देखो अगर मैं यहाँ पे पंद्रह पुट करता हूँ, खुद सोचो पंद्रह पंद्रह तीस, तीस में से कुछ घटाऊंगा मैं, और तीस में से कितना घटाऊंगा मैं, अगर पंद्रह पुट किया मैंने, सपोज करो मैंने इसको पंद्रह पुट किया, तो ये कितना आएगा टू पॉइंट टू फाइव। तो टू पॉइंट टू फाइव में से अगर मैंने तीस में से टू पॉइंट टू फाइव घटाया तो ये ज़्यादा आ गया, मतलब अट्ठाईस दशमलव छः से ऊपर नीचे बैठ गया। यहाँ पे मुझे क्या पुट करना पड़ेगा, यहाँ पे इसे मैं पुट करूंगा सोलह, सोलह पुट करके देखते हैं, सोलह ऑप्शन में, सोलह ऑप्शन में माइनस सोलह माइनस पंद्रह प्लस सोलह पंद्रह बटे सौ, तो बेटा ये कितना होगा minus thirty one plus of पंद्रह पच्चीस दो सौ चालीस यानी टू पॉइंट फोर। तो इसमें से भाई दो घटा दो, उनतीस माइनस उनतीस प्लस जीरो पॉइंट चार, आ गया ये अट्ठाईस दशमलव छः। तो आपको थोड़ा सा सोचना पड़ेगा इस तरह के क्वेश्चन में before doing the calculation part. Clear? तो थोड़ा सा ध्यान रखिए प्लीज, तो नोट कीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन में बढ़ रहे हैं बच्चों। चलिए जी नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, <coughs> Himanshu purchase a mobile phone and a laptop for thirty two thousand. He sold the mobile phone at a loss of ten percent and the laptop at the profit of ten percent. If his total profit was twelve hundred, find the cost price of the laptop. Important. और इसको मैं करने वाला हूँ एलिगेशन से। अब कहोगे सर प्रॉफिट लॉस में एलिगेशन? यस, जैसा कि मैं हमेशा कहता हूँ एलिगेशन एक कॉन्सेप्ट है, एलिगेशन एक कॉन्सेप्ट है, एलिगेशन कोई टॉपिक नहीं, ध्यान रखिए। क्या दिया, Himanshu purchase a mobile phone और लैपटॉप फॉर, मतलब लैपटॉप प्लस फोन का टोटल थर्टी टू थाउजेंड का।
ही सोल्ड मोबाइल फ़ोन, यानी फ़ोन को कितने में भाई, दस परसेंट के लॉस पे, और लैपटॉप को टेन परसेंट के प्रॉफिट पे। अल्टीमेटली प्रॉफिट कितना है, देखो आप क्या कहोगे, बारह सौ का प्रॉफिट आया कितने में, थर्टी टू थाउजेंड पे, इंटू ऑफ एक सौ बीस बटा आठ चार, पंद्रह बटे चार परसेंट। तो इसको चार से मल्टीप्लाई करो, इसको भी चार से मल्टीप्लाई करो, इसको भी चार से मल्टीप्लाई करो, तो बेटा ये कितना बना, माइनस चालीस उनका, लैपटॉप की बात करूँ प्लस चालीस, और अल्टीमेटली कितना पंद्रह, माइनस कीजिए चालीस माइनस पंद्रह कितना हुआ पच्चीस, पंद्रह माइनस माइनस चालीस कितना हुआ मेरे पास, क्या मेरे पास पचपन हुआ, बिल्कुल। तो कितना हुआ पाँच रेशो ग्यारह। अब ये क्या है, पाँच रेशो ग्यारह मेरे पास क्या है, यानी कि कॉस्ट प्राइस का रेशो आया मेरे पास। तो बेटा सोलह की वैल्यू कितनी दी है, बत्तीस, एक की वैल्यू कॉस्ट प्राइस पूछे जा रहे क्वेश्चन में लैपटॉप की, तो लैपटॉप कितना ग्यारह, दो हज़ार होता मेरे पास ऑप्शन नंबर बी बाईस हज़ार के। That was very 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 beautiful question from the chapter profit and clear. चलिए नोट कीजिए, नेक्स्ट पे चल रहे हैं। क्या मैं नेक्स्ट क्वेश्चन करूं, चलिए कर the cost price of a denim, very important question, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। The cost price of a denim is ten percent more than cost price of T shirt. मतलब डेनिम की बात करूं, अरे टी शर्ट की बात कर रहा हूं मैं। Denim has ten percent more than cost price of T shirt, यानी अगर टी शर्ट को मैंने सौ माना, डेनिम कितना होगा एक सौ दस। कहोगे सर रेशो में तो नहीं लिया, बिकॉज कैलकुलेटिव लग रहा है मुझे पूरा क्वेश्चन, ध्यान से करना है। The shopkeeper mark the denim at twenty percent above, यानी एमआरपी कितना हुआ, इसके लिए बात करूंगा प्लस बाईस, यानी कितना एक सौ बत्तीस। And C P and T shirt thirty percent above, T shirt का एमआरपी कितना हो गया मेरे पास प्लस थर्टी, यानी कितना तो तीस। मतलब ये एमआरपी ऑफ डेनिम है, एमआरपी ऑफ टी शर्ट है। थोड़ा ध्यान रखिए, कैलकुलेटिव पार्ट आएगा अब आगे, ठीक है। Find the sum of four denims and five T shirt, यानी मुझे four denim plus five T shirt का पता करना है। If the shopkeeper allowed discount of twenty percent on T shirt, इसका ट्वेंटी परसेंट कितना है बेटा, माइनस छब्बीस, यानी कितना होगा एक सौ चार परसेंट। क्लियर, ये परसेंटेज में ले लो, क्लियर हो गए, ठीक है। And twenty five percent on denim, इसका पच्चीस परसेंट, इसका आधा कितना हुआ छियासठ, माइनस थर्टी थ्री कर दीजिए, ट्वेंटी फाइव परसेंट एक बटे चार तो ये कितना होगा? नाइन्टी नाइन परसेंट मतलब ये क्या होगा? Selling price of denim selling price of T shirt अब वो क्या कह रहा है? और the difference between the selling price यानी सेलिंग प्राइस का डिफरेंस कितना दिख रहा है मुझे? फाइव परसेंट फाइव परसेंट की वैल्यू कितनी है? फिफ्टी एक परसेंट की वैल्यू कितनी आ गई? टेन तो भाई सबसे पहली बात, एक डेनिम का प्राइस कितना होगा? इंटू टेन कर दो इंटू टेन कर दो। हाँ जी वन थर्टी टू तो जब डेनिम्स की मैं बात करूँगा तो क्या होगा मेरे पास? एक सौ बत्तीस गुना दस, ये एक का हो गया। चार। प्लस टी शर्ट्स की बात करेंगे, एक सौ तीस दस, ये मेरा भाई उत्तर है। ये कितना होगा? तेरह चौके बावन पाँच सौ बीस प्लस आठ, फाइव एट ज़ीरो और तेरह पंजे पैंसठ, five hundred, eight zero seven, one one seven eight zero है ऑप्शन में। यस, ऑप्शन नंबर डी। तो कैलकुलेटिव ज़रूर था क्वेश्चन, बट ऐसा क्वेश्चन भी नहीं था कि आप कर ना पाओ। तो please like, share and subscribe the channel student, clear, as well as video. चलिए नेक्स्ट मैं बात करूँ, और कोई डाउट हो क्वेश्चन में तो कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। नेक्स्ट मैं बात करूंगा बेटा मेरा Micro Courses की। व्हाट आर Micro Courses? हर बार मैं इसकी इतनी इंपॉर्टेंस क्यों बताता हूँ? क्योंकि माइक्रो कोर्स एक खास चीज़ है। क्यों? कि माइक्रो कोर्स में बहुत बड़ा राज छुपा हुआ। क्या राज छुपा हुआ? कि माइक्रो कोर्स में क्या करना होता है, उन्हें पूरा कोर्स ना खरीद के सिर्फ उस टॉपिक को, उस पर्टिकुलर टॉपिक को आपने डिस्कस करना है, करना है जो आपको लगता है मुश्किल या आपको लगता है कि वो आपको नहीं आता। डिस्कशन मैं डिटेल में करता हूँ आपके साथ स्टूडेंट्स। और भाई दूसरे स्टूडेंट्स को भी बताओ कि abhipedia के पास एक यूनिक कॉन्सेप्ट है क्या माइक्रो कोर्स का। माइक्रो देखो abhimanu ias पे कितना डिफरेंट सा कॉन्सेप्ट है कि जो हमें चाहिए वही लेंगे, ठीक है। देखिए यहाँ पे सारे सब्सक्रिप्शंस मिलेंगे, यहाँ वीडियो कोर्सेज मिलेंगे, टेस्ट कोर्सेज मिलेंगे और यहाँ पे Micro Courses. और यहाँ से भी आप हमारा व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। चलिए यहाँ पे दस का मोबाइल नंबर डालेंगे, math and mental ability, logical reasoning, English, सब चीज़ का अवेलेबल है माइक्रो कोर्स। ठीक है, मैथ एंड मेंटल एबिलिटी की बात करें। चलिए जैसे देखो मैंने भी प्रॉफिट लॉस डिस्कस किया, ये कहाँ छुपे हैं प्रॉफिट लॉस, आइए ज़रा आगे देखिए। ये जैसे वन एट्टी एट का प्रॉफिट लॉस है, सिर्फ तीन क्लासेस में पूरा प्रॉफिट लॉस अच्छे से कवर किया हो, जो शॉर्टकट्स मैंने बताए इंक्लूडिंग देम। क्लियर? डेढ़ से डेढ़ घंटे की मिनिमम क्लासेस आपके पास, चार वेब नोट्स हैं। वेब नोट्स वो पार्ट है जिसके अंदर आपका थ्योरी पार्ट या कुछ एग्जाम्पल जिनसे चैप्टर को अच्छी तरह समझा जाए, वो चीज़ इंक्लूड होती है। नेक्स्ट मेरे पास है four sixty eight multiple choice question. Clear है? देखिए जैसे आप नंबर सिस्टम से बड़ा डर रहे हैं कि सर नंबर सिस्टम बहुत करवाओगे, क्या कब करवाओगे, बाकी मैक्सिमम बच्चे ही पूछ रहे हैं। जैसे नंबर सिस्टम क्या है मेरे पास, ऑलमोस्ट ट्वेंटी फाइव परसेंट आया था, बिकॉज बीस से इक्कीस क्वेश्चन इसके किसके थे आपके नंबर सिस्टम के इंक्लूडेड। क्लियर? कितने क्वेश्चन मिले? फोर ट्वेंटी वन क्वेश्चन आपका तीन सौ चौबीस रुपये का दस लेक्चर्स हैं, नो वेब नोट्स, और हर चैप्टर के साथ छः मिनट का ट्रायल आपको दिया गया जो बहुत इंपॉर्टेंट है। क्लियर? देखिए नेक्स्ट देखिए, जैसे तो भी चैप्टर का माइक्रो कोर्स ले सकते हैं आप। Logical reasoning and analytic ability की बात करूंगा बेटा। लॉजिकल रीजनिंग छब्बीस सौ छियालीस रुपये का पूरा, बट अगर आप पजल टेस्ट जैसे रैंकिंग एंड ऑर्डर का क्वेश्चन हर बार आ रहा है, अगर आप ये लेना चाहें तो कितने का है? सिर्फ वन थर्टी का, छः क्लासेस हैं, एक वेब नोट से दो सौ चार मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन, इसके साथ भी छः मिनट का ट्रायल फ्री दिया। क्लियर? <coughs> ठीक है। और जैसे एक क्वेश्चन है ना, इनको आप टेस्ट के रूप में भी देख सकते हैं, जब आप इनरोल हो जाएंगे तो आपको अपने आप पता चल जाएगा। जैसे इंग्लिश कॉम्प्रिहेंशन है बेटा, पूरा कितने का देखो, सिर्फ चार सौ तेरह रुपये। अगर सिर्फ रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन करना तो थ्री फोर्टी नाइन का, वर्ड बिल्डिंग करना है तो फिफ्टी थ्री। क्लियर? जैसे आप और नेक्स्ट देखो ये वाला कोर्स है जो आप लेंगे। क्लियर? इसका लिंक सब डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। अब ये वो स्टूडेंट्स हैं, ये वो सितारे हैं जिन्होंने इतिहास लिखा है, मतलब अपनी वीकनेस को ओवरकम करके, और एक भी स्टूडेंट ऐसा नहीं जिसने CSAT क्वालिफाई ना किया। सबसे पहला पड़ाव ही CSAT है, समझ रहे मेरी बात? तो भाई जैसे स्पर्श जी की बात करूं, 51 रैंक है, अर्नब की बात कीजिए, ये 2023 में अभी छप्पन रैंक, छप्पन रैंक है, जतीन जैन का 91 रैंक है, आपके पास दिव्या का 105 है, आपका सृष्टि भट्ट ने 138 रैंक सिक्योर किया। तो ये सारे वो स्टूडेंट्स हैं जो एक बाईस तेईस में बहुत अच्छे रैंक के साथ सिलेक्ट हुए। देख सकते हैं, अगर आपको लगे कि मैं गलत बोल रहा हूँ तो ये इनके स्वर्णिम शब्द है। स्वर्णिम शब्द क्यों? कि अब ये नॉर्मल स्टूडेंट ना रह के एक प्रतिष्ठित आईएएस ऑफिसर बन चुके हैं। तो ये भी एक दिन आप ही की तरह थे, एक मिनट में। अब बात सुन, देखो रिजल्ट जब चेक किया, रोल नंबर डाला, टिक किया या कहीं पे देखा, उस एक पल में जिंदगी चेंज हो जाती है। एक नॉर्मल इंसान से आप एक प्रतिष्ठित आईएएस ऑफिसर बन जाते हैं। समझ रहे? वो एक पल के लिए जियो, उन्होंने भी वो सपना देखा और पूरा किया डेडिकेशन से। प्लस जो मेंटरिंग होती है, जो मेंटरशिप सेशंस मिलते हैं स्टूडेंट्स को, बहुत ही अच्छे हैं, बिकॉज 25 साल से 2200 प्लस सिलेक्शन है, तो बहुत नाम है, 25 साल का एक्सपीरियंस ही बहुत है। क्लियर? तो पढ़िए इनको, आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। तो भैया सारे के सारे लिंक आपको मिलेंगे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। Please like, share and subscribe the channel. Thank you.